आप सभी का मेरे चैनल पर पुनह स्वागत करता हूँ, आशा करता हूँ, क्या आप सभी स्वस्तोंगे, महादेव की क्रिपाप सभी पर सथायव बनी रहें, ये वीडियो कर क्यानिकी, कैंसर के लिए बहुत महत्तोपुन है, क्योंकि वीडियो है, मार्च दोहजार चौबिस के मासिक राशीफल के बार में, मेरा मासिक राशीफल जीवन की प्रमुख चीजों प्याधावित होता है, जैसे की सामाने विश्टेशन, करियर, बिजनस, इंकम, इंवस्पन, लव लाइफ, मैड लाइफ, स्टूडेंस से है, और इसके साथ ही वीडियो के अंत में कुछ के साथ, ये महीना काफी eventful रहेगा, क्योंकि कई करहों का राशीफल हो रहा है, और कुछ प्रमुख यूतियां बनेंगी, कुछ प्रमुख योग बनेंगे, कुछ प्रमुख दोश भी बनेंगे, और साल का पहला गरहन भी इस महीने हो रहा है, मंगल यहाँ पर आजाएंग ग्रहन दोश युक तो हो जाएंगे, जो जोतिश का दोश होता है, और जो खगोली अगटना होती है, यानि कि के तु के साथ जब चंद्रमा 25 तारीक को होंगे, पूनिवा वाले दिन, यानि कि होली वाले दिन, उस दिन ग्रहन साल का पहला लग रहा है, उसका भी प्रभाव जीवन पर रवश्य होगा, और आप पर जादा होगा, क्योंकि चंद्रमा जिन पर ग्रहन लग रहा है, वो स्वैम लगनेश है, तो देखते हैं क्या-क्या हो सकता है, इस महीने, सबसे पहले लगन भाव को ही देखेंगे, कि लगन पर किस-किस ग्रह का प्रभाव है, पहले धन प्राप्ति के लिए, कोई भी इच्छा पूर्ति के लिए, प्रॉपर्टी खईदने के लिए, वाहन खईदने के लिए, ये जो समय है आपका काफी अच्छा है, मंगल भी कही ना कहीं 15 तारीक तक देखते रहेंगे, और शुक्र के साथ उनकी यूति, यानि कि अपने जिवन में भौतिक सुकों की प्राप्ति के लिए, ये जो समय है आपका सबसे अच्छा है, सबसे श्रेष्ट है, क्योंकि मंगल यहाँ पर रूचक नाम का पंच महापुरुष योग बना कर भी बैठेंगे, और शुक्र के साथ उनकी यूति भी है, तो ये भी बहुत अच ये बिजनस के लिए भी बहुत अच्छा, शुक्र मंगल ही होती, विवाहा के लिए भी बहुत अच्छी होती, तो अपने विवाहा के समद्ध में चीजों को आगे बढ़ाने के लिए, ये जो साथ तारीक का समय है, जब तक शुक्र यहाँ पर है, बहुत अच्छा रहेग मंगल तो खैर आपके लगन भाव को पंधरा थारीक तक देखते रहेंगे, तो वो क्युक्कि आपके दस्वे घर के स्वामी है, पंचम भाव के स्वामी है, तो करियर में भी आगे बढ़ेंगे और सब्तम से क्युकि लाबस्थान के स्वामी है, नहीं कि अपने बिजनस में भी आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, आपके योग कारग्रह है, इसलिए योग कारग्रह होने के नाते, आपके कई अपून कारियों को पून करने का उनके अंदर ये एक शम्दा भी दिख रही हैं, तो ये एक अच्छी चीज है, इस महीने का जो पहला राशी परिवतन होगा, वो होगा साथ तारीकों, और साथ तारीकों ही दो राशी परिवतन होगे, सबसे पहला होगा बुद्ध का जो आपके नवम भाब में आ जाएंगे, और शुक्र का जो आपके अश्टम भाब में आ जाएंगे, सबसे पहले बुद्ध की बात कर लेते हैं देखे बुद्ध नीच के हो गए मैं हमेशा कहता हूं कि नीच का ग्रह पैसा बहुत दे सकता है लेकिन कोई भी ग्रह जब नीच का होता है कारण तो होगा कि कहा जाता है कि वो नीच का हो गया तो वो समझना पड़ता है केवल जोतिश में या जोतिश के ग्रंथों में लिखी बातों को पढ़कर कोई भी जोतिश नहीं बन सकता कहीना कहीं समय के साथ चीजों को बदलना पड़ता है अनलाईज करना पड़ता है तो बुद्ध का नीच का होना कहीना कहीं व्यक्ति को थोड़ा सा प्रैक्टिकल बनाता है लेकिन क्योंकि बुद्धी के कारक है और बैट कहां गए राहू के साथ और राहू क्या करते हैं भ्रम फैलाते हैं राहू क्या करते हैं छलियां है राहू छलावा फैलाते हैं तो ये समय है जब आपके जीवन में बहुत भ्रम उत्पन होगा और क्योंकि बुद्धी के कारक है और आपके लिए बारवे घर के स्वामी है तीसरे घर के स्वामी है तो अचानक से जीवन में थोड़ा सा उथल पुथल मच सकती है बॉसेस के साथ संबंद पिगर सकते हैं और यह यूती आपके पिता जी के लिए अच्छी नहीं दिख रही क्योंकि पिता का स्थान है यहाँ पर राहू अल्रेड़ी है और बुद्ध का गोचर भी है और यहाँ पर सूर्य भी आने वाले होंगे इसलिए जो समय थोड़ा सेंसेटिव रहेगा जो नवम भाव है यह लगन से त्रिकोन स्थान है तो इसका प्रभाव लगन पर सीधा होता है तो अपने सोचने समझने के क्षमता पर थोड़ा कंट्रोल कीज़ेगा जैसा मैंने कहा राहू भ्रह्म है और बुद्ध बुद्धी है लेकिन बुद्धी नीच की हो गई और राहू का जो प्रभाव है वो और बढ़ जाएगा तो ऐसे कुछ डिजीजन ऐसे कुछ कृत्य ऐसे कुछ कार्य कर देंगे जो आप वैसे यूजूली अपने नॉर्मल लाइफ में ना करें लेकिन यहाँ पर उन कार्यों के शुक्र का भी राशी परतन जैसे मैंने का साथ तारीक को ही हो जाएगा क्योंकि शुक्र अश्टम में आ रहे हैं शुक्र धने के कारक है अचानक से बड़ी मात्रा में धन प्राप्त हो सकता है अचानक से जो मिलता है दन कस्मक, धन प्राप्ति के योग यहाँ पर बंग रहे हैं शनी के साथ है, शनी शुक्र मित्र है और कहीना कहीं एक दूसरे के लिए योग कारक है, आपके लिए भलाई नहीं है लेकिन इनके यूती कहीना कहीं थोड़ी अच्छे माने जाती है क्योंकि शुक्र लाबस थाने के स्वामी है तो ये भी कहिना कहीं बता रहा है कि अचानक से लाब होगा शुक्र चौथे घर के स्वामी है ancestral property से भी आपको यहाँ पर लाब प्राप्त हो सकता है ये अच्छी चीज़ है लेकिन सूरे के साथ ये कहिना कहीं married life में ये जो समय होगा 7 तारीक से 14 तारीक तक का ये उथल पुथल ला सकता है क्योंकि शुक्र भी यहाँ पर आगए सूरे भी आगए married life में problems आ सकती है third party situation हो सकती है क्यानि कि दोनों का ही कहीं न कहीं दिमाग इधर उदर भागेगा और ज्यादा चांज देखिए आपके life partner का कहीं involvement यहाँ पर हो सकता है तो चीजें सामने आ सकती है तो थोड़ा सा यहाँ पर कश्टकारी यह चीजें दिख रही है मंगल तो अल्री मंगल दोश बना कर बैटे है तो problems हो कही ना कही है अल्री चल रही होगी इसके बाद सूर्य राशी परतन होगा 14 तरिकों और मंगल राशी परतन होगा 15 तरिकों यह एक दूसरे के आसपास ही होगा अब सूर्य भी आपके नवम भाव में आकर बैट जाएंगे यह थोड़ा सा critical है कारण यह है कि सूर्य पिता के कार रखे और जब नवम भाव में आते हैं तो कार को भावना शाय दोश उत्पन करते हैं इसलिए इसको पित्र दोश भी कहते हैं क्योंकि यह पिता जी पर भारी पड़ता ही है यूजुली तो यहाँ पर क्योंकि गरहन दोश भी हो गया राहु ने सूरे महाराज पर ग्रहन दोश लगा दिया और नीज के बुद्ध भी है तो ये समय आपके पिता जी के लिए अच्छा नहीं है अपने पिता जी की सेहत का बहुत ध्यान दीजेगा घर के बड़ों के साथ संबंद विगण सकते हैं कोई ऐसी सिच्वेशन क्रियेट हो सकती है जिससे घर में बहुत बड़ी बहस हो और उसके करण संबंदों पर विकार पड़ सकता है धर्म के एकदम विरुद्ध जाने की आपकी प्रकृति हो जाएगी जो यूजुली आपको नहीं करना चीए लेकिन ये वो समय है राहू भी यहाँ पर है जो धर्म के विप्रीत लेके जाते हैं कई बार जब हम धर्म परिवाटन की बात करते हैं तो वहाँ पर राहू बहुत इंपॉर्टन ग्रह होते हैं कई बार ऐसा होता है कि कोई विक्टि किसी एक धर्म से बदलकर दूसरे धर्म पर चला जाता है तो वहाँ पर राहू का कहना की लेंदेन होता ही तो यहाँ पर इन सब चीजों पर ध्यान दीजेगा अपने बॉसेस से बहुत बचकर रहिएगा क्योंकि अगर किसी बड़ी कॉर्परेट आदी में काम करते हैं और यहाँ पर आपके कुछ गड़बर हुई तो बहस में कंबर सिर्फ बहस तक नहीं रहेगी और फिर आपके बॉसेस आपके विरुद्ध कुछ करने का प्रयास करेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पर केरफूल रहना है इसके बाद एक और राशी परतन होगा वो होगा मंगल महराज का और मंगल आपके अश्टम भाव में आ जाएंगे 15 तारिक को मंगल क्योंकि आपके लिए योग का रखें अश्टम भाव कई चीजों को डिनोट करता है और अश्टम भाव रास्ता भी दिखाता है तो अगर कहीं रुग गए थे, थम गए थे, आपका जीवन थम गया था, पता नहीं चल रहा था, कहां से आगे बढ़ना है यह वो समय है जब मंगल यहाँ पर आके आपको रास्ता दिखा सकते है मंगल शुक्र की युति यहाँ पर भी कहीं न भी विवाह के लिए योग बना देती है क्योंकि सब्थम से दूसरा भाव है लिकिने शनी मंगल की जो युति है यह अच्छी नहीं है यहाँ पर मैरेड लाइफ पर प्रॉब्लम बहुत बढ़ सकती है यह अश्टम भाव के मंगल मंगल दोष भी कनाते है शनी एक सेपरेटर है तो मंगल दोष की जो एक जो उनकी इंटेंसिटी है मंगल दोष की उसको और बढ़ाएंगे और शुक्र यहाँ पर है यानि कि किसी और का इंवॉल्मन जो मैंने कहा था तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम आजकती है आपके लिए मैरिड लाइफ के लिए स्पेशली समय अच्छा नहीं होगा बहुत ध्यान आपको यहाँ पर देना पड़ेगा क्योंकि मंगल यहाँ से लाबस्थान को देखेंगे तो कही ना कही धन प्राप्ति के योग तो आपके इस पूरे महिने में अच्छे खासे बन रही तो इन सब चीजों का ध्यान दीजेगा गरहन जो लग रहा है 25 तारीक को तीसरे भाव में अब इसका प्रभाव भी थोड़ा सा नेगेटिव हो सकता है तीसरे भाव का जो गरहन है ये थोड़ा positive बी result दे सकता है positive क्या दे सकता है जैसे मैंने कहा कि आच्छवा स्थान रास्ता दिखाता है वैसे ही आठवे से आठवा स्थान तीसरा भाव भी विक्ति को जीवन में रास्ता दिखाता है तो जो पूर्निमा पर गरहन लग रहा है ये थोड़ा सा आपको विचलित करेगा लेकिन एक नया रास्ता आपके जीवन में लेकर आ सकता है लेकिन इसका negative प्रभाव जादा होगा आप पर लगने ही शह है उन पर गरहन लग रहा है क्या होगा सेहत सेहत खराब हो सकती है एक चीज़ बताना भूल गया शनी मंगल की होती injury मंगल शुक्र की होती accident और ये मंगल कही न कहीं गरहन को भी देख रहे होंगे तो 25 तारीक से एक हफता पहले हुलाश्ता की माल लीजी और 25 तारीक के एक डेड़ हफते बाद तक बहुत risk free जीवन जीएगा यहाँ पर injury हो सकती है यहाँ पर car accident हो सकता है तो थोड़ा संभल कर रहेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और तब्ये तभी अचानक से बिगड़ सकती है infections बहुत हो सकते है holy cut हमें होगा तो थोड़ा सा बच के रहेगा injury का योग बहुत जादा है आपका और यह वो समय है जब भाई बहनों से संबंद रिष्टेदारों से संबंद दोस्तों से संबंद बिगड़ सकते हैं अचानक से तो इस चीज को लेकर careful रहीगा विशेश predictions एक्टिव काफी दिख रहे हैं महिने होना भी पड़ेगा क्योंकि यह नहीं ऐसा है clarity बहुत आएगी inspiration बहुत मिलेगी और कहीना कहीं एक अध्यात्निक चेतना भी महिने के अंत तक आते आते जागरुत होगी संबंदों पर ध्यान दीजेगा क्योंकि बगड़ सकते हैं सिर्फ boyfriend girlfriend वाला नहीं कह रहा कई लोग होते हैं जीवन में उनसे संबंद बगड़ सकते हैं थोड़ा सा वैसे भी होती है भावना शमा करने की और अगर किसी से कोई संबंद बिगड़ गया था तो उनको शमा करकर आगे बढ़ने का भी महीना है थोड़ा एगो कम रखेगा वैसे की ये यूजिली एगो थोड़ा कम होता है करकवालों का लेकिन ये महीना है छाएंपे आपका थो भाव में गुरु है, दो महीने और बचे हैं उनके, और यहाँ पर वो कर्म धर्मादी पती योग भी बना रहे हैं क्योंकि आपके नवम भाव के स्वामी भी है, गुरु जाते जाते बहुत कुछ सिखा कर जाते हैं, अच्छी सीख दे कर जाते हैं लाइफ चेंजिंग एक्सपेरियंसे दे कर जाते हैं बड़े ग्रहों के विशेष्टा होती है कि वो एक राशी में बहुत देर बाद आते हैं तो कुछ ना कुछ अवश्य वो अपनी तरफ से और गुरु जैसा ग्रह, जिनका नाम है गुरु है यानि कि बहुत अच्छी सीख दे कर जाते हैं यह जो दो महीने हैं अपने करियर को एरहेंस करने के लिए कुछ नया सीखने के लिए बहुत अच्छा है यहाँ पे जो knowledge earn करेंगे तो जब गुरु आपके लावस्थान में जाएंगे जो दस्वे से दूसरा है तो अपने करियर के वृद्धी में वो आपको अवश्य मदद करेंगे दशमेश यानि कि मंगल दस्वे घर के स्वामी उच्च की अवस्था में पंदरा तारीक तक रहेंगे और दस्वे घर को देखेंगे भी तो ये महीना कहिना कहीं करियर के लिए अटलीस्ट पंदरा तारीक तक तो अच्छा देख रहा है प्रॉब्लम थोड़ी सी पंदरा तारीक के बाद आना शुरू होगी कारण क्या है कि चौदा तारीक को आपके नवम भाव में सूर्य आ जाएंगे अब ये जो भाव होता है नवम ये बॉसेस का होता है तो बॉसेस से बहुत प्रॉब्लम से इस महीने छेलने को मिलेंगे इवन कई लोग इतने परिशान हो जाएंगे कि वो जौब छोडने तक कमन मना सकते है राहू के कारण शड्यंत राता है तो आपके बहुत से स्वेम आपके खिलाव शड्यंत रखेंगे और बुद्ध भी यहाँ पर है निकी कलीक्स भी कहीना कहीं बहुत तंग करेंगे तो यह महीना 15 तारीक के बाद आप खुद ही देखेंगे बदल सा जाएगा एकदम सब ठीक चल रहा था और अचानक से बदल सा जाएगा और क्योंकि आठवे घर में दशमेश है यह अपने आप पे अंसर्टेनिटी दिखाता है यानिकी अनिश्यत्ता रहेगी अब दश्टवे घर से ग्यारवे में इतने सारे ग्रह है तो ठीक है जिनका दशा अंतरशा अच्छा है उनकी सैलरी वेगरा बढ़ सकती है लेकिन जिनके दशा अंतरशा ची नहीं चल दी जो धित्तम लोगों की नहीं चलती उनके लिए अनिश्यत्ता क्रियेट करेगा और ये समय उनके करियर में थोड़ा सा बाधा युक्त होगा तो थोड़ा ध्यान देंगे तो अच्छा है अपने बॉसे से बहुत बचकर रहीगा इवन अपने कॉम्मुनिकेशन पर भी आपको इस महीने बहुत ज़्यान देना पड़ेगा एक्टिव रहीएगा क्योंकि गलतिया होने की संभावना थोड़ी बढ़ जाती है जब बुद्ध, गरहन, युक्त सूर्य और राहू के साथ हो तो थोड़ा ध्यान देंगे तो अच्छा है, गरहन भी लग रहा है इस महीने और वो 25 तारीक को आपके तीसरे भाव में लगेगा तो कलीक ज़वारा प्रॉब्लम दिख रही है और अपने कॉम्मुनिकेशन के द्वारा भी प्रॉब्लम आ सकती है तो यह महीना थोड़ा सा मिला जुला सा ही दिख रहा है विशेश प्रेडिक्शन थोड़ा सा अपने संबंधों पर काम कीजेगा जो लोग आपको समझते है कारक शित्र में जिनसे आपकी बनती है उनकी हेलप लीजेगा अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो चीजें बहुत बदलेंगी और बहुत तेज गती से बदलेंगी तो उसके अनुसार बदलना पड़ेगा यहाव टो बी एक्टिव क्लैरिटी के साथ काम करेंगे तो अच्छा है स्ट्रक्चर्ड वे में, और्गनाईज वे में काम करेंगे अच्छा है और जितना कुछ आता है उसको यूटिलाइज करेंगे तो अच्छा है जैसा मने खा गुरू यहाँ पर है तो अपने आपको इंप्रूव करने का मौका भी मिलेगा लेकिन महीना क्योंकि थोड़ा सा अनिश्यत्ता वाला दिख रहा है तो जितना फोकस और जितना अटेंटिव होकर काम कर सकते हैं उतना अच्छा है कई बार आप बहुत ओवर एंथूजियास्टिक भी इस महीने हो सकते हैं और उसका भी नेगेटिव प्रभाव पड़ सकता है तो जितना केरफूल रह सकते हैं अच्छा है यदि आप डेटा से जुड़ा, आईटी से जुड़ा, एजुकेशन, कंसल्टेशन से जुड़ा, विदेश से जुड़ा, इमिग्रेशन से जुड़ा या फिर कॉमिनिकेशन सम्मदित कुछ भी कारे करते हैं तो महीना अच्छा जाएगा चलते हैं बिजनस के तिरफ, बिजनस के लिए वैसे महीना ठीक ठाकी है, कोई बहुत जादा बुरा नहीं है दो तिन नेगिटिव चीज़े हो सकती है, वो मैं अवश्य बताऊँगा सब्तम भाव, कही ना कहीं, सॉरी, हाँ, सब्तम भाव बिजनस का होता है तो यहाँ पर मंगल रहेंगे, 15 तारिक तक योग का रखें, अच्छा है शुक्र भी है, वो लाभेश है, यहाँ पर बैठकर धनियोग बनाएंगे, यह भी अच्छा है तो यह महीना overall ठीक है, ब्रहस्पती की पोजिशन और बुद्ध की पोजिशन भी देखनी चाहिए तो गुरु की पोजिशन तो ठीक है, प्रॉब्लम थोड़ी बुद्ध की पोजिशन से, क्योंकि बुद्ध साथ तारिकों नीच के हो जाएंगे और राहू के साथ हो जाएंगे तो यहाँ पर क्योंकि बिजनस में पैसा खमानी की अबिलिटी कितनी है आपकी बिजनस सेंस कितनी है, वो बुद्ध से आती है तो यहाँ पर जब वो नीच के और राहू के साथ आ जाएंगे कुछ गलत निरने आप ले सकते हैं जो आप पर बहुत भारी पढ़ेंगे इवन धोखा भी आपके साथ हो सकता है, धोगे धरी हो सकती है कोई ऐसी डील आपने साइन कर ली जो आगे जलकर मुश्किल में डालेगी कोई फेक एगरिमेंटी बना लिया, कोई फेक डील में फस गए ये सारी चीज़ें आपको तंग कर सकते हैं तो बहुत केरफुल रहीगा सूरे भी कही ना कहीं यहाँ पर जॉइन हो जाएंगे और सूरे पर गरहन लग रहा है गरहन दोश लग रहा है उन पर बुद्ध के साथ है नहीं कि लिखापड़ी में घड़वर हो सकती है सरकार से बाधाएं आ सकती है और इवन कोई आपका एगरिमेंट कोई आपका जो प्रोड़क्ट है आपका कुछ प्रोड़क्ट बेस बिजनस है तो उसमें भी कोई बड़ी प्रोब्लम आ सकती है इवन अगर आप सर्विस बेस कुछ करते हैं तो सर्विसस में भी कोई प्रोब्लम आ सकती है थोड़ा केरफुल रहने का महिना है और यह सब 15 तारीक के बाद जादा होगा 15 तारीक को मंगल भी यहाँ पर आ जाएंगे और शुक्र अलड़ी 7 तारीक को यहाँ पर आ चुके होंगे अब क्योंकि सब्टम से दूसरा भाव इतना जादा बली है तो पैसा बढ़ेगा और शनी मंगल की यूती बिजनस के लिए अच्छी होती है स्पेशली जिनका कुछ मशीनरी बेस बिजनस है कुछ प्रोडक्शन मैनेफेक्टरिंग बेस बिजनस है यह सब ठीक है लेकिन शनी मंगल की यूती अपने आप में विस्वोटक हो सकती है तो यहाँ पर यूजली क्या देखा जाता है कि जब शनी मंगल ऐसे अश्टम भाव में होते है तो वेक्ति एक बुड़े निरने लितो लेता ही है अगर पार्टनर्शिप वाला बिजनस है तो उसमें प्रॉब्लम आती है पार्टनर्स के द्वारा इवन जो आपके इंप्लॉईज है उनके कारण भी आपका आपको कोई ना कोई प्रॉब्लम जहलने को मिल सकती है यानि कि थोड़ा सा भाग्या विरुद हो सकता है महीने के अंत में और लगनेश पर ही गरहन लगेगा इसलिए महीने के अंत में रिस्क मतले जितना रिस्क लेंगे उतना आपके लिए प्रॉब्लम आ सकती है बिजनस जो लोग करते हैं थोड़ा रिस्तो लेना ही पड़ता है लेकिन ये वो टाइम है जब आपको महीने के अंत में बुलकल डिस्क फ्री होकर काम करना है विशेश प्रेडिक्शन प्रैसा वश्या आएगा इस महीने में creativity भी दिख रही है, opportunities भी दिख रही है, hard work भी pay off करेगा negative चीज ये होगी कि shortcuts लिए तो भारी पड़ेंगे धोका मिल सकता है partner से भी या किसी और विक्ती से भी और किसी चीज में unsure है और फिर भी आगे बढ़ गए वो भी इस महीने आपके business को ले डू या उस पे कुछ ना कुछ negative create कर सकता है, तो थोड़ा सा ध्यान देंगे तो अच्छा रहेगा over planning से बचेगा, इस महीने over planning बहुत आपको तंग कर सकती है यदि आप aviation, दवाईयों से सम्मनित, event management, इंडिरियर्स, आर्किटेक्चर, फनीचर, ट्रांसपोर्ट, ट्रेवल, एनिमल प्रोडक्स, एनिमल्स, इनसे जुड़ा कुछ भी real estate और manufacturing, इनसे जुड़ा कुछ भी कारे करते हैं तो ये महीना अच्छा जाएगा चलते हैं income investment और expenses के तरफ, income के हिसाब से तो मैं बता ही चुका हूँ, महीना अच्छा है, मंगल योग का रखे, पहले यहाँ पर रहेंगे, 15 तरीक तक उच्चके होकर, पंचमहापुरुष योग बनाकर लगन को देखेंगे, उसके बाद मंगल यहाँ पर आ जाएंगे, औ अश्टमभाब में और धनस्थान को देखेंगे, तो पैसा तो इस महीने अवश्या आएगा, investment की बात कर लेते हैं, investment के लिए भी महीना ठीक ठाके दिख रहा है, शुरुवादी दस दिन अच्छे है, बीच के दस दिन में लाब बहुत हो सकता है, अंतिम दस दिन में थोड लाहू के साथ आजाएंगे यहाँ पर 15 तारिक तो इस savings पर इससे बुरा प्रभाब पर सकता है, यहाँ पर नुकसान भी होता है, धोका दड़ी भी हो सकती है, किसी गलत कारे में आप फज गए, किसी गलत जगा पर आपने पैसा दे दिया, वहाँ पर problem और अचानक से बहुत खर्चा होगा, धार्मिक कारों पर बहुत खर्चा होगा, ऐसा दिख रहा है कि घर में कोई function आदी हो सकते हैं, कोई पारिवारिक functions हो सकते हैं, उस पर खर्चा होगा, इसके साथ ही घर में मरम्मत करानी पड़ीगी, special leakage आ दिया, कुछ इन सब चीजों की dampness की problem आ सकत उस पर खर्चा होगा, entertainment में बहुत खर्चा करते हुए दिख रहे हैं, अपने पती या पार्टनर के ओपर थोड़ा सा खर्चा जादा होगा, और इसके साथ ही कोई legal case अगर आपका चल रहा है, तो उस पर भी खर्चा थोड़ा जादा इस महीने आपका होता हुआ दिख रह है, overall पैसा आएगा, लेकिन जो खर्चे है थोड़ा सा उस पर नियंतरन रखेंगे तो अच्छा रहेगा, अश्टम भाव क्योंकि इतने सारे ग्रहों से युक तो होगा, सूर्य और बुद्ध तो यहाँ पर आदेंगे, लेकिन मंगल भी यहाँ पर होँगे, शुकर भी य अच्छा महिना है, यह महिना बहुत ही जादा शुब है कहिना कहीं, अगर बातचीत बंद हो गई थी, तो उन चीजों को दुबारा ठीक करने के लिए, यह महिना बहुत शुबता दिखा रहा है, इवन नए लेशनशिप की भी शुरुआत हो सकती है, बस यह कहूंगा कि क् लोंग्टर्म है, या फिर पियर प्रैशर है, या फिर सिफ हां कोई होना चाहिए, इसले रेशनशिप स्टार्ट करें, तो इस पर ध्यान दीजेगा, अगर लोंग्टर्म परपस से ही रेशनशिप स्टार्ट करना चाहते हैं, और वो दिखर आए तब ही आगे अब बात करते हैं जो relationship में हो लड़ी, पंचम भाव सबसे important होता है, शुकर की भी स्थिति देखनी पड़ती है, तो क्योंकि पंचमेश मंगल शुकर के साथ ही होंगे तो इस महीने relationship में intimacy बहुत रहेगी, attraction बहुत रहेगा, physical compatibility बहुत रहेगी, यह सब ठीक रहेगा लेकिन थो सूरे यहाँ पर आजाएंगे, बुद्ध यहाँ पर आजाएंगे, सूरे 14 को बुद्ध साथ को, शुकर यहाँ पर आजाएंगे अश्टम में, साथ को मंगल यहाँ पर आजाएंगे, 15 को, अब क्योंकि शुकर रोमैन साधी और relationship के कारक हैं, और मंगल उस्थाने के स्वाम होगी अब यहाँ पर उनके लिए जादा करश्टकारी हो सकता है जो relationship में थे और आगे बढ़ना चाते थे विवहा के तरफ तो वहाँ पर और अगर बात start हो भी गई थी तो यहाँ पर अचानक से कोई problem create हो सकती है अचानक से कोई बाधा आ सकती है यानि कि कही न कहीं बढ़ो के कारण या family के कारण थोड़ी problem आ सकती है दिकि फैमली इस बहुत important होती है relationship में, married life में लेकिन इस महीने कुछ भी ऐसा मत कीजेगा जिसका बहुत ज़्यादा प्रभाव कही न कहीं या intervention family का हो उसके कारण negative impact पढ़ सकता है बुद्ध भी नीज के हो जाएंगी जो पंचम से पंचम में है यानि कि communication gap भी आ सकता है तो इसलिए मैंने कहा कि थोड़ा सा मिला जुला सा महीना देख रहा है अपने partner को समझने का प्रयास किजेगा कही न कहीं अनप्रेक्टिकल रहे expectation अनप्रेक्टिकल रही तो problem और बढ़ेगी creativity रखेगा ego clashes बहुत हो सकते हैं थोड़ा grounded रहेगा और थोड़ा सा बचपना भी अगर अपने relationship में रखेंगे जो एक freshness होती है relationship के शुरुआत में अगर वो वापस रखने का प्रयास करेंगे, create करने का प्रयास करेंगे तो अच्छा रहेगा, usually यही problem होती है कि relationship पे जब हम आते हैं तो कस्मे वादे प्यार मुहबबत सब रहता है लेकिन उसके बाद चीजें धिरे धिरे करके वो fade हो जाती है और उसके कारण problems आती है, तो वो freshness कही न कहीं वापस आएगी तो अच्छा रहेगा चलते है married life की तरफ मिश्रित सा ही महीना दिख रहा है सब्तमभा में क्योंकि मंगल है, मंगल दोश बना कर बैठे हैं और उच्च के मंगल यानि की और उगर, लड़ाई जगने चल ही रहे होंगे शुक्र के साथ मंगल की होती ही, कहीं न कहीं, मैं पहले ही बता चुक हूँ intimacy के लिए अच्छी होती है, लेकिन यहाँ पर हम married life की जादा बात कर रहे है तो थोड़ी problem दिख रही है, problem और जादा बड़े कारण क्या है कि मंगल अश्टम में आ जाएंगे बुद्ध यहाँ पर हो जाएंगे, सूर्य यहाँ पर हो जाएंगे, लेकिन प्रभाव मंगल का जादा बुरा रहेगा अश्टम में और शुक्र भी यहाँ पर आ जाएंगे मंगल और शनी की जोड़ी अच्छी नहीं होती, विस्वोटक जोड़ी मैं इसको कई बार कहता हूँ और शनी क्योंकि सब तमेश है और उनका मंगल के साथ यहाँ अच्छी नहीं है लडाई जगडे बहुत बढ़ेंगे, एगरेशन बहुत जादा रहेगी और यह मंगल दोश भी है और शुक्र भी यहाँ पर है, शुक्र विवाह के कारक है, विवाहिक जीवन के कारक है उनका भी अश्टम में होना अनिश्यत्ता क्रियेट करता है और भी अगर हम देखे तो बुद्ध क्योंकि नीच के हो गए और बुद्ध सप्तम से छटेगर के स्वामी है और सूरे के साथ उनकी यूति भी हो रही है तो इवन जिनका वो एक आखरी स्टेप पे थे कि हाँ डैवोस की तरफ ही बढ़ना है कहीना कि यह वो महीना है वो चीजें जो लीगल प्रोसीडिंग्स है वो स्टार्ट हो सकती है तो यह महीना बहुत अच्छा नहीं है मैरेड लाइफ के लिए प्रॉब्लम्स काफी बढ़ सकती है स्पेशली जिनकी दशा अंतर दशा अच्छी नहीं चल रही कुणली वे भी बहुत बुरे योग बने है मंगल दोश है अश्टम बहुत प्रभावित है, सप्तम बहुत प्रभावित है शुक्र वक्री है उनके लिए कहीना कहीने महीना जाधा कश्टकारी रहेगा कुछ विशेश प्रेडिक्शन्स महीं तिरफ से समझने का प्रयास कीजेगा टाइम बिताइएगा टेंशन रहेगी लेकिन आपको उसमें रियक्टिव नहीं होना थोड़ा अपने पार्टनर के लाइफ पार्टनर के नजरे से भी सोचेंगे अच्छा रहेगा कई बार मेरेड लाइफ में यही प्रॉब्लम होती है कि हम अपने नजरे से ही सोचते हैं और लाइफ पार्टनर या पार्टनर के बारे में नहीं सोचते हैं या उनके पॉइंट ओफ यू को नहीं सोचते हैं तो यहाँ पर थोड़ा सीस पर ध्यान देना पड़ेगा, इनलोस के साथ या इनलोस के कारण प्रॉब्लम आ सकती है, और इसके साथ ही पुरानी बातों पर बहुत जगड़े होंगे, और कई ऐसे बाते जो पहले भी जगड़े का एक मुद्दा बन चुकी है, उनी बातों पर लेकिन यहाँ पर सेहत साथ नहीं देगी, बीच के दसजिन भी अच्छे हैं, अन्तिम दसजिन में मानसिक स्थिती बहुत विगड़ सकती है, तो यहाँ पर इस महीने मुझे वैसे भी मैं देख रहा था भी, कि जादा जो प्रॉब्लम दिख रही है आपके संदर्म में फिजिकल और मेंटल सेहत दोनों ही कहिना कहीं साथ नहीं देगी, बैसे स्टूडंस की बात कर लेते हैं, पंचमेश 15 तरीक तक राजयोग बना कर बैठेंगे, अच्छा है लगन को भी देख रहे हैं, कॉम्पटे एक्जाम के लिए अच्छा होता है, मंगल अश्टम में आ बुद्धि के कारक है, वो यहाँ पर आकर, नीच के भी होएंगे, राहू के साथ भी होएंगे, सूरे भी यहाँ पर आ जाएंगे, तो यह महीना ऐसा है कि आप से गल्तिया बहुत हो सकती है, आपका ध्यान नहीं रहेगा, फोकस नहीं रहेगा, चिंतित बहुत रहेंगे, और सरकारी कारियों में admissions आदी में भी कुछ बाद हाएं कुछ paper work में problem आ सकती है इससे थोड़ा मिश्रित सा ही महीना students के लिए दिख रहा है बहुत अच्छा तो नहीं कहूंगा अच्छी चीज उनके लिए है जो विदेश जाना चाहते हैं communication पर बहुत ध्यान देना है जादा over excitement भी तंग करेंगे थोड़ा सा negative side पर ये महीना आपका जा सकता है सेहत के दिरफ चलते हैं सेहत के इसाब से महीना बहुत अच्छा नहीं है कारण यहीं है कि एक तो आपके लगने के स्वामी चंद्रमा ही यहाँ पर 25 तारिकों गरहन में आ जाएंगे तो लगनेश का गरहन में आना सेहत पर प्रभाव डालता ही है और कहीं न कहीं 25 तारिकों है निकि उससे 5-10 दिन पहले और 5-10 दिन बाद इसका प्रभाव बहुत ज़ादा रहेगा अचानक से कुछ तब्रत भी गड़ सकती है सूरे जो इम्मिनूटी के कारक है वो भी यहाँ पर आकर ग्रसित हो जाएंगे राहू के साथ ग्रहन दोश में आ जाएंगे और अश्टम में इतने सारे ग्रहों का आना जिसमें आपकी योग कारा ग्रह भी होंगे बहुत ज़्यादा खराब नहीं कहूंगा लेकिन इनकी इम्मिनूटी अच्छी नहीं होती जलतत्व का लगन है infections, कफ रोग यह बहुत ज़्यादा होते हैं तो इस महीने भी बहुत ज़्यादा careful रहना पड़ेगा क्या-क्या रोग ज़्यादा तंग करेंगे ठड्यों के रोग, हर्मोनल डिसॉर्डर आँखों की प्रॉब्लम, नसों की प्रॉब्लम इंटरस्टाइन की प्रॉब्लम पेट के रोग लिवर की प्रॉब्लम बालों से संब्लिट प्रॉब्लम नेत्र विकार ये बहुत तंग करेंगे शुरुवाती दस दिन में स्किन डिसॉर्डर्स, नसों की रोग और आखों की प्रॉब्लम बीच के दस दिन पेट के रोग, इंफेक्शन कॉम्मुनिकेबल डिजेजिस नेत्र रोग और ENT की प्रॉब्लम और लिवर संबंदित रोग और अंतिम दस दिन में जिनको डाइबर्टीस है ध्यादा ध्यान देज, नींद रंग से नहीं आएगी और इसके साथ ही दातों के रोग तंग कर सकते हैं, अब बात करते हैं उपाय की दो सरल उपाय आपको करने है शिवलिंग पर 21 बेल पत्र चड़ा रहे हैं, हर बेल पत्र पर एक चंदन का ठीका आवश्य होना चाहिए और दूद से अभिशेक करना है और महामृतिंजे का और ओम नील कंठायन महामंत्र का 108 बार, 108 बार जाप करना है और मंदिर में कुछ शिव चारीसा के पुस्तर के दान करनी है यह उपाय कर लेंगे आपके लिए महीन अच्छा ही जाएगा आशा करता हूँ वीडियो काम आएगी चैनल पर नहीं है सब्सक्राइब कर लेजे, वीडियो को लाइक कर लेजे, मिलता हो गली वीडियो में तब तक के लिए, ओम नुमे